Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर 16। तो ध्यान दीजिएगा, a PT teacher wants to arrange maximum, maximum possible number of 6000 students in a field such that the number of rows is equal to the number of columns. Find the number of rows if 71 were left out after arrangement. तो कह रहा है कि एक PT teacher है और वो अरेंज करना चाहते हैं maximum possible number of 6000 students, मतलब कि 6000 बच्चे टोटल हैं, 6000 क्या है स्टूडेंट्स टोटल हैं, और इनमें से maximum possible number of students को जो ये PT teacher हैं वो चाह रहे हैं अरेंज करना फील्ड में, ठीक है। Maximum possible number of students को 6000 में से अरेंज करना चाहते हैं फील्ड में, इस तरीके से, सच दैट, इस तरीके से कि द नंबर ऑफ रोज, मतलब जितने रोज बनेंगे वो इक्वल हो to the number of columns के। तो इनका कहने का मतलब है कि यदि वो अरेंज करना चाहते हैं इस तरीके से, वो चाहते हैं अरेंज करना फील्ड में ऐसे, मान लीजिए एक लड़का यहाँ पर है, दूसरा लड़का यहाँ पर है, तीसरा यहाँ है, ऐसे करते करते मान लीजिए कि एन नंबर ऑफ स्टूडेंट्स यहाँ पर अरेंज कर दिया गया। मान लीजिए कि एन क्या है, एन ये कॉलम्स हैं, एन कॉलम, एन कॉलम मतलब कि ये एक कॉलम, दो कॉलम, तीन, चार, ऐसे करके एन कॉलम, ठीक है। और जितने नंबर ऑफ स्टूडेंट्स एक रो में रहेंगे उतने ही नंबर ऑफ ये रोज भी हैं। मीन्स ये यहाँ पे एक रो हो गई, डॉट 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 यहाँ पे, और ठीक ऐसे ही डॉट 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 करके यहाँ पर हो गया dot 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 dot, फिर डॉट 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 यहाँ पे हो गया। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से अरेंजमेंट हुआ है, मतलब कि यहाँ पर ये एन कॉलम है, एन कॉलम मतलब कि ये पहला कॉलम, ये हो गया फर्स्ट कॉलम। सेकेंड कॉलम क्या है, ये सेकेंड कॉलम है, ऐसे थर्ड कॉलम, ऐसे अरेंजमेंट हुआ है, ठीक है, ये बच्चों को बैठाया गया है। और ये आपका है एनथ कॉलम, ठीक है। और फिर रोज बनाए गए हैं ये वाले, देखिए यहाँ पर ये फर्स्ट रो है, फर्स्ट रो हो गई, ये आपका है सेकेंड रो, वैसे ही ये एनथ रो है ये। तो कहने का मतलब कि जितने नंबर ऑफ कॉलम्स हैं, मतलब ये एन कॉलम है, इधर एन रोज हैं, एन रोज हैं। तो ये अरेंजमेंट मतलब कि मैक्सिमम बच्चों को बैठाने के बाद अभी PT teacher को 71 बच्चे छूट जा रहे हैं, ठीक है। कह रहा है कि find the number of rows if 71 were left out after arrangement. तो number of rows number of columns को इक्वल करके लड़कों को बैठाने के बाद अभी 71 बच जा रहे हैं, मतलब प्लस 71 करेंगे तब टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स बनेंगे। ये 71 जो है लेफ्ट आउट है, तो कहने का मतलब है कि हम यदि ये करें कि total number of students in this arrangement निकाल लें और 71 में ऐड कर लें तो टोटल वो 6000 के बराबर होगा। यही कॉन्सेप्ट बस लगाना है। तो ये arrangement बस समझिएगा और यहाँ पर एक कॉन्सेप्ट ये भी समझिएगा कि यदि नंबर ऑफ रोज और नंबर ऑफ कॉलम यदि दिया है तो आप total number of students in this arrangement निकाल सकते हैं। वो कैसे? बस नंबर ऑफ रोज और नंबर ऑफ कॉलम को मल्टीप्लाई करना होता है। आपको यदि ये थोड़ा सा मतलब ऑड लग रहा होगा तो समझिए यहाँ पर मान लीजिए कि मैं तीन लड़कों का एक रो बनाता हूँ और इक्वल नंबर ऑफ कॉलम बना लेता हूँ। तो ये हो गया, मान लीजिए कि देखिए ये जो arrangement है ना, ये equal number of rows and sorry number of rows and number of column जो है यहाँ पर इक्वल है। क्यों? क्योंकि देखिए यहाँ पर एक रो है, दूसरा रो, तीसरा रो, और ये क्या है, एक कॉलम, दूसरा कॉलम और ये तीसरा कॉलम। तो मतलब थ्री रोज हैं और थ्री कॉलम्स हैं। तो इस, इसी तरह से arrangement यहाँ पे किया गया है, लेकिन यहाँ पता नहीं है कि कितने नंबर ऑफ रोज हैं और कितने नंबर ऑफ कॉलम है, इसलिए हमने क्या किया यहाँ पर मान लिया है कि एन कॉलम है, मान लिया है यहाँ पर कि एन कॉलम्स हैं और एन जो है क्या है, रोज है। ठीक है, तो यहाँ पर अब बताइए नंबर ऑफ स्टूडेंट्स ये निकालने के लिए क्या करते हैं, यहाँ पर तो आपको काउंट कर सकते हैं one two three four five six seven eight nine, nine है टोटल। लेकिन नाइन कैसे पता चला? देखिए यहाँ पर थ्री, यहाँ पर आपका, आपके पास है थ्री कॉलम्स और यहाँ पे है थ्री रोज। यदि आप इस थ्री में इस थ्री से मल्टीप्लाई करते हैं तो उतना ही आएगा जितना इसमें नंबर ऑफ स्टूडेंट्स टोटल हैं। मतलब कि थ्री थ्री नाइन करेंगे, थ्री थ्री क्या हो जाएगा, नाइन हो जाएगा। तो इसमें नाइन स्टूडेंट्स हैं ही। ठीक वैसे ही यहाँ भी पता कर सकते हैं कि यदि एन कॉलम है और एन रोज का arrangement किया गया है तो नंबर ऑफ टोटल स्टूडेंट्स होगा एन इंटू एन। तो हम यही कॉन्सेप्ट यूज करेंगे और सॉल्व करेंगे। चलिए हम यहाँ पहले सपोज कर लेते हैं कि let let the number of rows be n, ठीक है, मान लीजिए कि एन नंबर ऑफ रोज हैं। तो हम ये जानते हैं since number of students, number of in the arrangement, number of students in the arrangement plus left out, plus number of students left out of the arrangement.
ठीक है, मीन्स ये 71 बच्चे जो हैं इस arrangement में नहीं इंक्लूड हो पाए हैं, क्योंकि यदि हम 71 को इसमें इंक्लूड करेंगे तो नंबर ऑफ कॉलम और नंबर ऑफ रोज बिगड़ जाएगा, मतलब दोनों इक्वल नहीं हो पाएगा, इसीलिए 71 जो है बचे जा रह जा रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पर जब हम दोनों को ऐड करेंगे, means number number of students in this arrangement plus 71 को ऐड करेंगे तो ये इक्वल टू होगा, इसको प्लस करेंगे तो मिलेगा equal to total number of students, total number of students. तो बस यहीं पर हम बन, बन जाएगा हमारा इक्वेशन। तो हम यहाँ पर निकालेंगे number of students in the arrangement. तो यहाँ पर नंबर ऑफ स्टूडेंट्स क्या हो जाएगा, एन इंटू एन हो जाएगा, plus left out of the arrangement कितना होगा, 71 equal to total number of student कितना है, 6000। ठीक है, अब यहाँ से हम सॉल्व कर लेंगे और मिलेगा हमें n square is equal to seventy one को इधर ट्रांसपोज करके माइनस कर लेंगे तो six thousand minus seventy one, तो माइनस करेंगे तो मिलेगा five thousand nine hundred twenty nine, right, minus करेंगे तो 71 तो अब यहाँ से हम बोथ साइड्स में Square रूट ले लेंगे तो एन बराबर मिल जाएगा आपको square root five thousand nine hundred twenty nine. अब यहाँ पर हमें फैक्टराइज करना पड़ेगा इसका Square रूट निकालने के लिए। ओके, फैक्टराइज कर सकते हैं या फिर आप लॉन्ग डिवीजन मेथड लगा सकते हैं, लेकिन आप कोई भी मेथड लगाइए बिल्कुल आएगा आंसर आपका। सेवन से कर लेते हैं यहाँ पर, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, सेवन एट जा fifty six, fifty six and three thirty two हो गया, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट और फोर फोर हो गया फोर्टी नाइन, मीन सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन। यहाँ सेवन से जाएगा फिर से सेवन जा सेवन, वन बचा फोर्टीन हो गया, सेवन टू जा फोर्टीन, सेवन जा सेवन। अब ये वन हंड्रेड ट्वेंटी वन है तो मतलब इलेवन से कटेगा, इलेवन इलेवन जा वन ट्वेंटी वन तो इलेवन से कटेगा, फिर मिलेगा वन। मीन्स यहाँ पर हम लिख सकते हैं इस तरीके से कि under root seven into seven into ये हो जाएगा eleven into eleven equal to हो जाएगा सेवन पेयर, यहाँ पे इलेवन पेयर बन रहा है तो सेवन और इलेवन बाहर निकालेंगे, सेवन इंटू इलेवन हो जाएगा ये सेवेंटी सेवन। तो सेवन सेवेंटी सेवन क्या आ रहा है, एन की वैल्यू आ रहा है, एन क्या माना था हमने, number of rows, means total number of rows will be seventy seven. और 77 से ज़्यादा नहीं बना सकते क्योंकि 77 से ऊपर लेंगे तो नंबर ऑफ रोज और नंबर ऑफ कॉलम जो है नहीं बन पाएंगे उतना, कुछ मिस्टेक हो जाएगा। तो यही आपका आंसर है। There will be 71 number of rows and 71 number of columns also, क्योंकि जो arrangement किया जा रहा है उसमें नंबर ऑफ columns और नंबर ऑफ रोज इक्वल हैं। तो होप कि आपको समझ में आ गया होगा। तो thank you so much for watching. Comment और लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा, प्लीज़ कर दीजिएगा एक बार। Thank you again, bye.